आज हम चार टमाटर का इस्तेमाल करके सुबह का बहुत ही पौष्टिक और मज़ेदार सा नाश्ता बना करके तैयार करेंगे। और मिनटों में बनने वाली ये रेसिपी है। ख़ास बात इसकी ये है कि इसमें हम ना के बराबर तेल का इस्तेमाल करेंगे। तो चलिए आइए आज की मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा टमाटर। तो टमाटर को मैंने इस तरीके से क्रॉस में कट करके पतीले में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था और उसमें डाल दिया है। तो यहाँ पर आधा लीटर के करीब पानी है और पानी में अच्छे से उबाल आ जाए तो पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे हमें इसे पका लेना है और जैसे ही ये टमाटर थोड़े से सॉफ्ट हो जाए, इसे हमें निकाल लेना है। तो इसे ठंडा होने के लिए रखते हैं साइड में। अब दूसरी तरफ़ यहाँ पे ग्राइंडिंग जार में यहाँ पे ले लेंगे मैंने ये एक कच्ची कैरी ली है। इसे अच्छे से साफ़ धो करके छील लिया था और इसके बाद इसे मैंने बारीक काट लिया है। साथ ही साथ यहाँ पे ऐड कर दिया है ढेर सारा धनिया, ढेर सारा पुदीना और इसी के साथ तीन हरी मिर्ची ऐड करेंगे। सात से आठ लहसुन की कलियाँ हैं और नमक स्वाद के अनुसार ऐड करेंगे। तो इसके टेस्ट को और भी इन्हेंस करने के लिए और इसका कलर बना रहे तो हम इसमें ऐड कर देंगे आधा चम्मच के करीब नींबू का रस और इसमें पानी डाल करके हमें इसका फाइन सा पेस्ट तैयार कर लेना है। तो ये देखिए, ये बढ़िया सा बन चुका है हमें। हमें इसी कंसिस्टेंसी में रखना है, बहुत ज़्यादा पतला इसे नहीं करना है। तो चलिए इसे रखते हैं अब साइड में। तो यहाँ भी टमाटर हमारे बढ़िया से ठंडे हो चुके हैं और आप देख सकते हैं इसका स्किन कितना बढ़िया से निकल जा रहा है। तो इसी तरीके से सारे टमाटर के स्किन को हम निकाल देंगे। और इसे बढ़िया सा हम पीस लेंगे। तो ये लीजिए मैंने इसे पीस लिया है, अब इसे रखेंगे साइड में। अब यहाँ पे एक बर्तन लिया है मैंने, उसमें डालेंगे एक कप जितना बारीक वाला सूजी। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी नहीं है तो आप मोटी वाली सूजी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस क्या करिए कि उसे मिक्सर जार में थोड़ा सा चला लीजिए। और टमाटर का जो पेस्ट है वो भी एक कप जितना था, उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और एक चौथाई कप जितना पानी इसमें ऐड करके अच्छे से मिला लेंगे। तो क्योंकि सूजी है थोड़ी सी अब्जॉर्ब करेगी तो इसलिए हमें इसे पाँच मिनट रेस्ट के लिए छोड़ना है। तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने चार ब्रेड के स्लाइसेस लिए हैं। अब इन ब्रेड की स्लाइसेस को हमें कट कर लेना है इस तरीके से। आप कोई भी कटोरी या ग्लास की मदद से आप इसे कट कर सकते हैं। बस ध्यान रहे कि उसके एजेस जो है वो शार्प रहें। तो इसी तरीके से हम सारे कट कर लेंगे। और अब दूसरी तरफ़ यहाँ पे मैंने लिया है इस तरीके की छोटी छोटी कटोरी और स्टीमर लिया है। इसे हम अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। तो आप ब्रेड के स्लाइसेस को उसी हिसाब से काटिए जिस हिसाब से आप बनाने वाले हैं, मतलब जिस कटोरी में आप इसे बनाने वाले हैं, सेट करने वाले हैं। तो ये देखिए ब्रेड के स्लाइसेस इसमें बढ़िया से सेट हो रहे हैं। बस इसी तरीके से हमें इसे सेट कर लेना है। अब जो हमने पेस्ट बनाया था ना, कैरी वाली, कच्ची कैरी, आम वाली, उसे हमें इस तरीके से इसमें लगा देना है। देखिए चारों ब्रेड में हम इसी तरीके से अच्छे से स्प्रेड कर लेंगे, बिल्कुल सैंडविच की तरह। तो इसे रखते हैं अब साइड में। अब यहाँ पे देखिए सूजी बढ़िया से फूल चुकी है। तो अब इसमें हम ऐड कर देंगे नींबू का रस। तो यहाँ एक बड़े साइज़ का नींबू था, उसे मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब इसके बाद यहाँ पे ऐड करेंगे स्वाद के अनुसार नमक। साथ ही साथ यहाँ पे ऐड कर देंगे एक चम्मच जितना कश्मीरी लाल मिर्च और आधा चम्मच जितना है हल्दी पाउडर। तो कश्मीरी लाल मिर्च ऐड करने से क्या होगा, हमें इसमें कलर डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक चम्मच डाल दिया है मैंने यहाँ पे जीरा पाउडर, भुना हुआ जीरा पाउडर है। आप चाहे तो यहाँ पे जीरा पाउडर पाउडर को स्किप कर सकते हैं। अब इसी के साथ मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है एक कप जितना बेसन और इसे भी अच्छे से मिला लेंगे। अब थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके अच्छे से हम इसे मिला लेंगे। तो इसका पेस्ट हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना है, इस एकदम रनिंग नहीं रहना चाहिए। देखिए बिल्कुल इस तरीके की कंसिस्टेंसी का रहना चाहिए, थोड़ा सा थिक रहना चाहिए। तो ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। अब इसमें डालेंगे हम वन टेबल स्पून करीब रिफाइंड ऑयल। तो इसमें कोई फ्लेवर वाला आप ऑयल का इस्तेमाल नहीं करें। ऑयल डालने से क्या होगा कि हमारा जो नाश्ता है वो बहुत ही सॉफ्ट, बहुत ही और बहुत ही जूसी बनेगा। तो इस तरीके से हमें इसे अच्छे से मिला लेना है। अब इंस्टेंट फर्मेंटेशन के लिए यहाँ पे मैं एक पूरा पाउच इनो का ऐड करूँगी। अगर आप इनो नहीं ऐड करना चाहते हैं या फिर इन केस अगर आपके पास इनो नहीं है तो आप यहाँ पे बेकिंग सोडा ऐड कर सकते हैं आधा चम्मच के करीब। इसे अच्छे से मिला लेंगे। ये बहुत ही अच्छा फर्मेंटेशन का काम करता है, इंस्टेंट फर्मेंटेशन का। तो आप इसे तभी ऐड करें जब इस नाश्ते को बनाने जाएँ। तो अब ये दूसरी तरफ जो हमने ब्रेड को अच्छे से अरेंज करके रखा था उसमें हमें इस बैटर को पोर कर देना है। तो बहुत ज़्यादा हमें इसे नहीं पोर करना है, ध्यान रहे कि हमें आधा आधा इसे भरना है, मतलब थोड़ा सा ये फूलेंगे तो इसमें स्पेस रहना चाहिए। तो अब गार्निश कर देंगे बारीक कटे हुए धनिया से और बहुत ही अच्छा लुक आता है इससे। आप चाहे तो इसे स्किप भी कर सकते हैं। और थोड़ा सा मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक्स भी स्प्रिंकल कर दिया है। तो ये बहुत ही बढ़िया सा नाश्ता हमारा बन करके तैयार होने वाला है। तो इधर दूसरी तरफ मैंने पानी ले लिया है एक कढ़ाई में और इसमें डाल देंगे छोटा सा नींबू का टुकड़ा। इससे क्या होगी, हमारी कढ़ाई जो है वो काली नहीं पड़ेगी। और इसे हमें हाई फ्लेम पे पंद्रह मिनट के लिए स्टीम कर लेना है या फिर तब तक स्टीम करेंगे जब तक कि टूथपिक या चाकू क्लियर ना आए। तो देखिए पंद्रह मिनट के बाद मैंने इसे ओपन किया है और बढ़िया से ये हमारे फूल भी चुके हैं और अच्छे से स्टीम भी हो, हो चुके हैं। ये देखिए चाकू बिल्कुल क्लियर आ रही है, इसका मतलब ये पक चुके हैं। अगर चाकू क्लियर नहीं आए तो आप इसे दो से तीन मिनट के लिए और पका लीजिए। ये बढ़िया से देखिए ठंडे हो गए हैं। अब हम इसे क्या करेंगे, डीमोल्ड करेंगे। तो हल्का सा हमें इसे किनारों को स्क्रैप कर लेना है इस तरीके से। और ये बढ़िया सा हमारा मज़ेदार सा नाश्ता, ये देखिए कितनी बढ़िया सी इसमें जाली पड़ी हुई है, एकदम बढ़िया सा स्पॉन्जी बन करके ये हमारा नाश्ता तैयार हुआ है। बहुत ही झटपट और बहुत ही नए तरीके का ये नाश्ता है। एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, मज़ेदार सा नाश्ता। तो ये देखिए इसी तरीके से हम सारे निकाल लेंगे। ये देखिए, तो चलिए इसे और भी फ्लेवरफुल बनाने के लिए हम इसे तड़का देंगे। तो तड़के पैन में एक चम्मच मैंने तेल गरम किया है, इसमें डाला है आधा चम्मच जीरा डालेंगे और आधा चम्मच सरसों डाल देंगे और एक चम्मच सफ़ेद वाला तिल ऐड कर देंगे। बढ़िया से इसे क्रैकल होने देंगे ताकि इसका खुशबू जो है वो बहुत ही अच्छे से इन्हेंस हो जाए। और थोड़ा सा करी पत्ता ऐड करके इसे भी क्रैकल होने देंगे और इसके बाद इसमें हम इस तरीके से ऐड कर देंगे। ये देखिए बिल्कुल इस तरीके से।
तो इसे हमें दो से तीन मिनट मीडियम फ्लेम पे ही बस इस तरीके से हल्का सा सेक लेना है, ताकि जो इसका फ्लेवर है, जो हमारे मसालों का फ्लेवर है, इसमें आ जाए, बढ़िया सा इसमें टेस्ट आ जाए। तो ये करना ऑप्शनल है, अगर आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, वो भी बिना इसे तड़का दिए भी बढ़िया सा इसका टेस्ट आता है। आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही टैंगी सा फ्लेवर आता है, मज़ेदार सा लगता है। तो अगर एक ही तरीके का नाश्ता खा खा कर आप बोर हो गए हैं तो आप एक बार इस नाश्ते को ज़रूर ट्राई करिएगा। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगी। तो ये देखिए, मैं आपको इसे कट करके दिखाती हूँ। बहुत ही मज़ेदार सा फ्लेवर आता है इसका, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। मस्ट ट्राई Recipe है, आप एक बार इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। ये देखिए, इसके अंदर का टेक्सचर कितना बढ़िया स्पॉन्जी बना है। तो I hope आज की Recipe आपको पसंद आई होगी। अगर Recipe अच्छी लगी तो चैनल को लाइक, शेयर और subscribe करें। मिलते हैं एक और Recipe के साथ। Till then take care, bye.